दोस्तों इस वीडियो में हम Bajaj finance EMI credit card के बारे में बात करेंगे। आप भी Bajaj finance EMI credit card online apply कर लिए हैं, उसमें PAN card, Aadhaar card, bank का पासबुक अटैच कर दिए हैं और उसका जो पेमेंट होता है पाँच सौ तीस रुपये का, आप पेमेंट भी कर दिए हैं और आप उस कार्ड से ऑनलाइन कोई सामान प्रोडक्ट परचेस नहीं कर पा रहे हैं। ईएमआई के माध्यम से कोई सामान ले लें तो आप परचेस नहीं कर पा रहे हैं। यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, मैं flipkart And Amazon से कितने बार मतलब कोई भी सामान परचेस करने का कोशिश किया हूँ, नॉट ऑर्डर प्लेस का मैसेज आ रहा है और मैसेज ये भी आ रहा है कि मतलब बैंक से पैसा नहीं कट रहा है। Bajaj finance EMI credit card में क्या दिक्कत है, पैसा क्यों नहीं कट रहा है, इस वीडियो में इस कार्ड के सोल्यूशन के बारे में बताने वाला हूँ। इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए लास्ट तक देखें। तो दोस्तों आप यहाँ स्क्रीन पे देख पाएंगे ये bajaj finance का emi card है जो कि मैं भी ऑनलाइन एक्टिव किया हूँ इसको। और यहाँ पे मेरे को आप देख सकते हैं एक लाख पच्चीस हज़ार का लिमिट मिला है और ये कार्ड एक्टिव है, पर इस कार्ड से मैं कोई ऑनलाइन सामान प्रोडक्ट परचेस नहीं कर पा रहा हूँ। तो मैं एक सामान परचेस किया हूँ, इस वीडियो में मैं सब कुछ आपको बताऊंगा और आपका भी कार्ड कैसे एक्टिव होगा। मेरा कार्ड एक्टिव हो गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं नौ हज़ार पाँच सौ का कोई एक सामान प्रोडक्ट परचेस किया हूँ और यहाँ पे bajaj card में शो कर रहा है। तो दोस्तों मैं सबसे पहले आपको बता दूं कि आप अपने कार्ड को एक्टिव कराना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले bajaj finance card के ऑफिस में नहीं जाना है। वहाँ आप जाओगे तो आपका कार्ड एक्टिव नहीं हो पाएगा, बिल्कुल आपको चुतिया बनाया जाएगा वहाँ पे। तो दोस्तों आपको कार्ड को एक्टिव करने के लिए अपने गांव से, शहर से, किसी भी दुकान से आपको ऑफलाइन सामान कोई परचेस करना होगा। जैसे में आप प्रिंटर ले सकते हो, मोबाइल ले सकते हो, लैपटॉप ले सकते हो या आप अदर कोई सामान ले सकते हो। फर्स्ट टाइम आपको ऑफलाइन कोई सामान परचेस करना होगा। और दोस्तों आपको कम से कम कितने का सामान परचेस करना है फिर आपका कार्ड एक्टिव हो जाएगा। कम से कम आपको कोई भी सामान सात हज़ार का परचेस करना है। सात हज़ार का आप कोई भी सामान परचेस करते हैं तो उसका डाउन पेमेंट निकलेगा, जो भी डाउन डाउन पेमेंट निकलेगा आपको उसको पे करना होगा। पे करने के बाद आपका वहाँ पे emi इंस्टॉल कर दिया जाएगा, आपका कार्ड एक्टिव कर दिया जाएगा। आप उस कार्ड से ऑनलाइन कोई भी सामान परचेस कर सकते हैं। और मैं ऑफलाइन में क्या लिया हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये दिख रहा है जो मैं दिखाने के लिए ही ये रखा हूँ यहाँ पे, जो कि मैं इसको कल ऑफलाइन परचेस किया हूँ और मेरा कार्ड एक्टिव हो गया है। तो ये है सिम्फोनी का कूलर, मैं इसको दिखा दे रहा हूँ। देखिए यहाँ पे साफ साफ नज़र आता होगा, ये है सिम्फोनी का कूलर, मिनी ड्यूट है और ये आइस वाला कूलर है और इसका दाम है चार हज़ार पाँच सौ। तो वहाँ पे शॉप पे मेरे को बताया गया कि आप चार हज़ार पाँच सौ में emi नहीं करा सकते हैं ऑफलाइन, आपको कम से कम सात हज़ार का emi कराना होगा। तो इस पे और आपको कोई एक सामान लेना होगा। मेरा एक दोस्त तो वहाँ पे पहुँच गया और बोला कि मेरे को भी एक ऐसा ही कूलर चाहिए ऑफिस के लिए, ये मैं लिया हूँ यहाँ स्टूडियो के लिए, तो कहीं पे भी साइड में मैं इसको रख दूंगा, इसमें नॉइस बिल्कुल ही नहीं आता है और ये ठंडा ठंडा हवा देता है। तो मैंने बोला कि सर आप दो कूलर बुक कर दीजिए। इस दोनों कूलर का दाम हुआ साढ़े नौ हज़ार रुपया। आप कार्ड में देखे हैं साढ़े नौ हज़ार। फाइनेंस का चार्ज लगा है छः सौ कुछ रुपया लगा है और कार्ड का चार्ज नहीं लगा है। और जो इसका ब्याज लगा है पाँच सौ कुछ रुपया लगा है। टोटल जोड़कर दस हज़ार चार सौ तीन सौ पैंतीस रुपया यहाँ पे। और यहाँ पे मैं आपको अपना बिल भी दिखा दे रहा हूँ जो ऑफलाइन मैं परचेस किया हूँ। आपको इस यहाँ पे इसका फ़ोटो स्क्रीन पे लगा दे रहा हूँ खींचकर। यहाँ पे आप देख पाएंगे यहाँ पे नौ लिखा है और एक का दाम चार हज़ार सात सौ पचास रुपया, दोनों का दाम जोड़कर आठ हज़ार पचास रुपया हुआ है और जीएसटी फीएसटी लेकर टोटल यहाँ पे साढ़े नौ हज़ार हुआ है। और कार्ड का चार्ज कार्ड का चार्ज नहीं लगा है, प्रोसेसिंग फीस लगा है और emi होता है, फर्स्ट emi चार्ज जो लगता है वो लगा है। और इसका emi जो बना है ग्यारह सौ अट्ठासी रुपये का emi बना है, छः महीने का बना है। तो दोस्तों आप किसी भी दुकान से ऑफलाइन कोई सामान प्रोडक्ट परचेस करके अपने emi card को एक्टिव कराकर और flipkart से, अमेजन से, अदर एप्लीकेशन कोई भी एप्लीकेशन से आप ऑनलाइन सामान नो कॉस्ट emi पर ले सकते हैं Bajaj Finance के कार्ड से। तो दोस्तों यह वीडियो से कुछ नया सीखने को मिला है तो वीडियो को कर दे लाइक, और ये चैनल पे पहली बार हैं और ऐसे ही वीडियो देखना चाहते हैं तो ये चैनल को कर दे सब्सक्राइब और साथ में दबा दे बेल आइकन। सो दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।